भोकाल मचा देंगे पूरे MIRZAPUR में। हम हैं मुन्ना त्रिपाठी उर्फ प्रिंस ऑफ MIRZAPUR, MIRZAPUR के बाहुबली के बेटे, कालीन भैया के बेटे मुन्ना त्रिपाठी। लेकिन भोकाल मचाने से पहले अगर तुम लोगों ने अपने कान में ईयरफोन्स नामक एक चीज़ आती है वो नहीं डाली तो डाल लो यार, ठीक है, घुसेड़ दो अपने कान में। अगर तुम ऐसा नहीं करते तो तुम्हारे इर्द गिर्द वाले लोग तुम्हारे अंदर डंडा घुसेड़ देंगे, जिसके जिम्मेदार मुन्ना त्रिपाठी बिल्कुल नहीं होंगे। तो आओ यार, चलिए भोकाल मचाते हैं। हमारा नाम पहले ही बता दिया, मुन्ना त्रिपाठी। यहाँ पर ब्रेकिंग न्यूज़ चल रही है, बताया जा रहा है सीएम बन चुके हैं कालीन भैया। और ये है हमारी जीएफ की फोटो, स्वीटी की, स्वीटी की फोटो है यहाँ पर। और हम आ चुके हैं यहाँ पर अपना मूत करने, ठीक है, यहाँ पर आराम से मूत लेते हैं और चलते हैं बाहर की तरफ। आज हमें बहुत सारे काम, हमारे पापा ने हमको बहुत सारे काम सौंपे हैं। हमको साबित करना है कि हम MIRZAPUR की गद्दी पर बैठ सकते हैं, ठीक है। हमको साबित करना है, हमें उनको दिखाना है कि हम मुन्ना त्रिपाठी किसी की मदद लिए बिना MIRZAPUR की गद्दी संभाल सकते हैं, ठीक है। MIRZAPUR का सुहाना दृश्य। अभी हमें यहाँ पर से जाना है हमारे कबूतरों के पास, जो कि व्यापार में हमारी मदद करता है। जिन लोगों को नहीं पता है कबूतर कौन है, वो है हमारे नीचे काम करने वाले डीलर्स, जो कि हमसे कट्टे खरीदते हैं और बेचते हैं। तो चलिए वहाँ पर चलते हैं।
भैया दिख नहीं रहा क्या?
अबे बोल कैसा रही है, यहीं पटक के चोद देंगे, चल निकल मादर चोद। अबे साले, एक दिन बारात में दूल्हे को ही टपका दिए थे, ये तो क्या चीज़ है। भोसड़ी के तुम भी ज्यादा उछलो मत, वहां चोद देंगे तुम्हारी। छोड़ो यार, ऐसे छोटे छोटे आदमी तो हमारे हाथ से रोज मरते रहेंगे। छोड़ो यार, अभी हमको जाना है अपना व्यापार देखने, देसी कट्टों का व्यापार देखने। तो हम पहले कबूतर के पास जाते हैं और देखते हैं कि व्यापार का क्या हाल चल रहा है, बहुत ज़्यादा लॉस जा रहा है या फिर प्रॉफिट हो रहा है। देखते हैं वहाँ पर जाके हिसाब मांगे गए, देखते हैं कोई झोल तो नहीं चल रहा हमारे पीठ पीछे। वैसे कोई ऐसा सोचेगा भी नहीं, और सोचेगा तो सबको पता ही है कि मुन्ना त्रिपाठी क्या हाल कर देंगे, हैं माँ बहन एक करके रख देंगे। तो यार हमारी जो पहली, पहली जो कबूतर की जो दुकान है वो थोड़ी सी अंडरग्राउंड है, आपको अभी दिख जाएगी, सामने की तरफ देख सकते हो, थोड़ी सी अंडरग्राउंड देखने के लिए मिलेगी। तो अभी यहाँ पर जाते हैं कबूतर के पास और वहाँ पर से कुछ गन वगैरह भी साथ में लेनी है। पता नहीं आज हमारी गन जो है, हम हमेशा दो ही गन यूज़ करते हैं, एक पिस्टल और एक, सबको पता है यार, शॉर्ट गन, दो ही चीज़ यूज़ करते हैं। तो पहले व्यापारी के पास जाते हैं और उससे पूछते हैं कि क्या है।
ये है हमारा पहला कबूतर। इससे हम लोग पहले हिसाब मांगते हैं क्या चल रहा है यहाँ पर, लॉस में जा रहा है हमारे देसी कट्टे का व्यापार। और उस बार जो बकचोदी हुई थी ना भाई, उस बार जो बकचोदी हुई थी, आय हाय हाय, सबके हाथ में ही कट्टे फूट रहे थे, ठीक है। तो वो भी सॉल्यूशन निकाला है हमने। कुछ व्यापारी जो कुछ कबूतर थे वो जो पाइप्स होती थी वो निकाल लेते थे, उसकी भी बैंड बजा दी है हमने। मुन्ना त्रिपाठी किसी को नहीं छोड़ेंगे। तो यार वो मामला सोल्व हो चुका है और अभी व्यापार तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया चल रहा है, तो इसको छोड़ते हैं, ठीक है। तो भाई चलो, ये कबूतर अच्छे से काम कर रहा है तो इसको ना छोड़ते हैं और इनका जो प्रॉफिट वगैरह है वो बहुत ही बढ़िया चल रहा है। और अभी अभी हमारे पापा का फ़ोन आया है और उन्होंने बताया कि लाला जो है बहुत ही चौड़ा हो रहा है। लाला वही अफीम का व्यापारी, वो जो है बहुत ही ज़्यादा चौड़ा हो रहा है और हमारे धंधे में भी टांग अड़ा रहा है और हमसे थोड़ा बहुत जो है ज़्यादा प्रॉफिट मांग रहा है। तो यार उसको भी अपनी औकात में रहना सिखाना पड़ेगा। MIRZAPUR हमारे बाप का है और हमें एक दिन इसकी गद्दी पर बैठना है, तो यहीं पर से सीखना हमें शुरू करना होगा और ये जो बकचोदी हम पेल रहे हैं वो छोड़नी होगी और सबको दिखाना होगा कि असली प्रिंस जो है वो हम हैं मुन्ना भैया, भैया में भैया मुन्ना भैया। तो सबसे पहले हमारे पापा ने यहाँ पर मकबूल को भेजा था हमारे साथ आने के लिए, लाला की माँ बहन एक करने के लिए, लेकिन मकबूल अभी तक यहाँ पर नहीं पहुँचा है। पापा ये समझते हैं कि अभी तक हम जो है MIRZAPUR की गद्दी के लायक नहीं है यार। बहुत ही तकलीफ होती है ये बात सुनकर। अगर मकबूल को भेजा है तो उसे साथ ले जाना ही पड़ेगा क्योंकि बाहुबली का ऑर्डर है, लेकिन अभी तक यहाँ पर मकबूल आया नहीं है, तो हमारे पास अच्छा वाला बहाना है। अपने आप को साबित करने का ये एक सुनहरा मौका है। ये मौका हम अपने हाथ से जाने नहीं देंगे। तो मैं सोच रहा हूँ किस तरीके से अपने आप को साबित किया जाए। तो सबसे पहली बात, या तो लाला को मार दिया जाए, लेकिन यार लाला को ऐसे नहीं मारेंगे, हमें सिर्फ उसको सीधा करना है। अगर बिन बताए हमने लाला को मार दिया तो हमारे पापा जो है हमसे बहुत ही ज़्यादा नाराज़ हो गए, वो हम कतई नहीं चाहते। तो यार मैं सोच रहा हूँ कि लाला का जो कबूतर है, लाला जो अपने बिजनेस सप्लाईज करता है, उसका एक ट्रक अभी अभी मेरे ख्याल से यहाँ पर से निकला होगा क्योंकि उसका टाइम है, ठीक है। तो वो जो है चेक पोस्ट जब MIRZAPUR के बाहर निकलने वाला होगा, MIRZAPUR की जब चेक पोस्ट पर पहुंचेगा तभी वहीं पर ही उसको डर लगे और अपने आप को साबित करने का इससे अच्छा मौका हमें कहीं पर भी नहीं मिलेगा। इससे लाला को भी अपनी औकात समझ में आएगी और पापा भी हमसे बहुत ही ज़्यादा खुश हो गए। तो अभी फटाफट से चलते हैं हम चेक पोस्ट की तरफ। वहीं कहीं आसपास में होना चाहिए लाला के सप्लायर्स का ट्रक, ठीक है। तो अभी फटाफट से चलते हैं उस तरफ और वो ट्रक आ ही रहा होगा, मुझे पक्का पता है, पक्की इन्फॉर्मेशन है मेरे पास। और अभी हम गाना गाते हैं।
और चलते हैं उस तरफ। लौड़ू ललित ललित लौड़ू ललित अललित लौड़ू ललित अललित लौड़ू ललित। यार ये बहुत ही ज़्यादा फनी हो रहा है, लेकिन पहली बार मौका मिल रहा है हमें अपने आप को साबित करने का, तो हम ये मौका बिल्कुल जाने नहीं देंगे। यहीं कहीं पर आसपास होना चाहिए, यहीं पर से गुजर रहा होना चाहिए उसका ट्रक। और ये रहा सामने मिल भी गया, यहीं पर गाड़ी रोकते हैं और धर लेते हैं उसके कबूतर। ये लाला का ट्रक है मुन्ना, रोकने की हिम्मत मत कर। अबे लाला की माँ का भोसड़ा बता देना अपने लाला को जाके, मुन्ना त्रिपाठी आए थे और माँ बहन एक करके गए। अभी इस ट्रक को हम लेकर चलते हैं त्रिपाठी हवेली की तरफ। नहीं, मेरे ख्याल से उसको वहां पर रखना सेफ नहीं होगा, ये लाला का माल है, वो भोसड़ी का चुप नहीं बैठेगा। इस ट्रक को मैं सोच रहा हूँ कि अपनी फैक्ट्री पर जहाँ हमारे देसी कट्टों का उत्पादन होता है वहीं पर रख देते हैं, वहाँ पर सेफ भी रहेगा। और अब मेरे ख्याल से लाला चुप नहीं बैठेगा, लेकिन लाला को अपनी औकात समझ में आ गई होगी कि हम कौन है, त्रिपाठी खानदान कौन है, कालीन भैया कौन है। ये सारी की सारी चीज़ें जो है ना उसके दिमाग में घुस चुकी होगी, वो भी अच्छे से। तो अभी हम चलते हैं कट्टों की फैक्ट्री की तरफ, वहाँ पर हमारे आदमी होंगे। अगर लाला या फिर उसका कोई पालतू कुत्ता ट्रक हटाने की कोशिश भी करता है तो वहीं पर धर लिया जाएगा और उसके बाद तो उसको पता ही है कि उसका क्या हाल होगा। और अभी सामने की तरफ ही यहाँ पर आ चुकी है हमारी फैक्ट्री, तो यहाँ पर हमारे ट्रक को छुपा देंगे और हमारे मतलब लाला के जो ट्रक है उसको छुपा देंगे और उसको उसकी औकात भी पता चल जाएगी इस हादसे के बाद कि त्रिपाठी खानदान क्या चीज़ है। उनसे पंगा लेना मतलब मौत को दावत देना, सिंपल सी बात है यार, ज़्यादा बताने की ज़रूरत भी नहीं है। एंड यहाँ पर हमारे दूसरे कबूतर को भी मिलकर आते हैं। यहाँ पर क्या हाल चाल है धंधे का, यहाँ पर अगर कोई चुदाप कर रहा है, अगर कोई चूतिया पे यहाँ पर पेल रहा है तो मुन्ना त्रिपाठी उसको देख लेंगे। तो यहाँ पर कबूतर को पूछ के आते हैं कि यहाँ पर कोई धंधा वंधा करने में कोई दिक्कत तो नहीं आ रही और प्रॉफिट आ रहा है या फिर लॉस जा रहा है। तो दोनों चीज़ें यहाँ पर देख के आते हैं। और हमारी जो फैक्ट्री है वो यहाँ पर ही है पीछे की साइड। तो यहाँ पर हमारा ट्रक जो है एकदम सेफ है, सुरक्षित है। यहाँ पर से कोई भी छूने की क्या अंदर आने की भी हिम्मत नहीं करे। ललित लौड़ो ललित,
भैया इतनी जल्दी में क्यों हो?
तुम्हारी माँ चुदाने के लिए जल्दी में है साड़ी, पूछ कैसे रही है बे, हैं? और तू इधर आ, तू क्या कर रहा है बे यहाँ पर? इधर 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 आ, इधर आ साड़े।
नहीं क्या?
अबे पगले हट दूर।
अरे पढ़ाई लिखाई में ध्यान दो, आई ए वाई एस बनो और देश को संभालो। लेकिन नहीं, तुम्हारी गांड में, तुम्हारी गांड में जनोरे काट रहे लग।
नमस्कार मौर्य साहब, हम जा रहे हैं डेड बॉडी को ठिकाने लगा दियो, ठीक है मौर्य साहब, समझ रहे हो मेरी बात? वरना आपको भी पता है आपका क्या हाल हुआ था, ठीक है। तो भाई यहाँ पर कबूतर को पूछ लेते हैं कि क्या हमारा प्रॉफिट जा रहा है और क्या हो रहा है। तो हम ये मुन्ना त्रिपाठी का काम है, वो अपना काम करेंगे। लेकिन अगर आप लोग हमारे चैनल पर नहीं हो और अभी तक नहीं किया है सब्सक्राइब, तो जल्दी से कर दो सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना। उसके अलावा अगर आप लोग जो INSTAGRAM वगैरह का यूज़ करते हो तो मेरे आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर भी मैं बहुत सारे गेमिंग अपडेट्स डालता रहता हूँ। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक मारो और जाते जाते अपने नाम का एक प्यारा सा comment जरूर छोड़ के जाना। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।